दोस्तो आज कल जीवन का कोई भरोसा रही और भरोसा बिजनस का भी नहीं है आज है कल नहीं है कुछ पता नहीं जीवन भी वैसा ही है आज है अगले ही पल क्या हो जाए आप कोई गैरेंटी नहीं ले सकते हैं लेकिन कहीं न कहीं हम फिर भी अपने जीवन को लेकर सेक्योर र तो हमारे आने वाली पीड़ी या फिर हमारे बच्चों को किसी तरह का कोई भी नुकसान ना उठाना पड़े और इस चीज को अशॉर करने के लिए हम कई तरह की पॉलिसिस लेते हैं, कई तरह के इंशॉरेंस कराते हैं ताकि हमारे जाने की वज़ा से, हमारे किसी दुरगटना गरस्त होने की वज़ा से किसी को कोई नुकसान ना पहुंचे और होना भी चाहिए, क्योंकि लाइफ कब क्या ले आए, कब सर्प्राइस में लाइफ के क्या हो, आप कुछ नहीं जान सकते और वही बिजनस का हाल होता है, बिजनस की अगर हम बात करें तो आप अभी ही देख लीजिए, हम इसे कोई नहीं जानता था कि 2020 में इस तरह का कोई महामारी आ जाएगी और यह महामारी हर किसी का बिजनस, हर किसी का रोजगार ठप कर देगी, देश की एकोनॉमी का बुरा हाल हो जाएगा, हम इसे कोई इस बात का अंताजा नहीं लगा सकता था, लेकिन ऐसा हुआ, अब इस काल के दौरान, करोना काल के दौरान, शायद हमको यह सीख ले लेनी च चाहिए कि चाहे वो पर्सनल लाइफ हो, चाहे वो बिजनस लाइफ हो, हमें कुछ ना कुछ ऐसे पैमाने, ऐसे पैरामीटर्स, ऐसी कुछ योजनाएं बनानी पड़ेंगी, जिससे अगर कुछ हो भी जाए, तो हमारे पास कम से कम, कुछ साल, टेंशन करने की हमें जरूरत ना हो, इतना टेंशन ना हम अपने उपर ले ले, कि हमें मानसिक तनाव होने लगे, क्योंकि इस दुरान कहीं लोग डिप्रेशन से गुजर रहे हैं, और इसी के चलते, आज हमने सोचा क्यों ना बिजनस इंशॉरेंस की बात में, यही आपको बताया जाए कि आखिर कार कि इस तरह से आप बिजनस इंशॉरेंस करा सकते हैं, कितनी तरह के बिजनस इंशॉरेंस हैं और किसके क्या फायदे हैं, ताकि आप और हम आने वाले जिंदगी, आने वाले पीडी को कुछ दे कर जा सकें, और एशॉर करकर चाएं कि हमारे बात भी वो लोग निश्चिंध हो रह सकते हैं, तो चलिए बात करते हैं बिजनस इंशॉरेंस की। जीरोटी टिकती है, तो हम यही बोलना चाहेंगे कि यह इंशॉरेंस एक इसा इंशॉरेंस है, जिससे आपको कई सारे फायदे हो सकते हैं। यह आपके बिजनस को काफी तरह से प्रोटेक्ट करता है, जैसे प्रौपर्टी में किसी तरह का लॉस या आपके किसी एंप्लॉई के साथ होने वाला कोई हाथसा, मेडिकल खट या फर किसी कारणवर्ष कोट में होने वाला कोई खट, लॉयर की फिर सित्यादी, जाहे आप खर से करते हواं या फिर आपका कोई Office हो, यह General Laiability Insurance कराना आपके लिए ज़रूरी है। और उन लोगों के लिए भी ज़रूरी है जो लगूँ इद्डियोग करते हैं यानि कि जो घर से काम करते हैं। उन लोगों के लिए भी इंशुरेंस बहुत ही फायदे बन्थ है। आप बात करते हैं दूसरे इंशुरेंस की। ये थो हम सब जानते हैं कि जिस जगह आप बिजनस करते हैं वहाँ पर बिजनस रिलेटिड आप अपना पूरा सामान रखते हैं जिसे रौ मेटेरियल हो गया, मशीनरी हो गई और उस सामान को कुछ ना हो, उस सामान को प्रोटेक्ट करने के लिए आप गार्ड्स भी रखते ह हैं और ये सुनिश्चित करते हैं कि किसी तरह का कोई भी नुकसान हमारे सामान को ना हो, कोई भी किसी तरह की प्रोपर्टी कोहानी ना हो और जरूरी भी है, लेकिन जैसा कि शुरुवात में हमने कहा कि हादसा कब कहा हो जाए, आप कोई अनुमान नहीं लगा सकते, आप पर आप ले लिजिए कि आग लग गई, शौर्ट सर्किट हो गया, या फिर आग कहीं और लग गई, बट आपके फैक्टरी ने आग पकड़ ली, या फिर जहां पर आपने सामान रखा था, उसने आग पकड़ ली, इसके अलावा किसी भी तरह का कोई हादसा हो गया, जिसस पर आप अपने बिजनस का सामान रखते हैं, वहाँ पर आग लग जाए, चोरी हो जाए, ऐसी सिचुएशन में आपके जगा आपका सामान सब कुछ तबाह हो जाता है, और बिजनस भी पूरी तरह से ठप हो जाता है, तो ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए आपको कराना प्रॉपर्टी डैमेज इंशूरेंस, उसकी मदद से आप अपने नुकसान की भरपाई कर सकते हैं, जाहे वो नुकसान प्रॉपर्टी में हुआ हो, या मशीनों का, फरनीचर का हो, या फिर कोई प्राकृतिक आपदा जैसे दंगे इत्यादी, इस इंशूरेंस की मदद से आप अपने नुकसान के भरपाई कर अपना बिसनस दुबारा शुरू कर सकते हैं, तो देखा आपने कि ये इंशूरेंस कितना कारगर साबित हो सकता है, दंगे की वज़ा से, या फिर चोरी हो गई, या फिर आग लग गई, ऐसे में हमेशा हमारे जहन में आता है कि ये वीकल पॉलिसी ये इंशूरेंस बहुत ही ज़ादा जरूरी है क्योंकि सरकार के नियमों के अनुसार आपके बिसनस में कोई भी वीकल काम में आता है, आपको उस वीकल का इंशूरेंस कराना बहुत जरूरी है, इसके कई कारण है ये इंशूरेंस एक्सिडेंट आप चोरी जैसी सभी परिस्तितियों के लिए है, इसमें वीकल के लिए और वीकल चालर के साथ तीसरे व्रक्ति के लिए भी हर जाना मिलता है, जो धुरगटना के वक्त चोटिल हुआ है अगला इंशूरेंस है एंप्लॉई पॉलिसी दोस्तों हम सब चानते हैं कि जब हमारे साथ कोई भी काम करता है, हम चाहे वो ओफिस में काम करें या फिर कोई बिजनस में हमारे वरकर्स काम करें, हम एक परिवार बन जाते हैं और जिस तरह से हर परिवार का जिम्मा, परिवार का मुख्या उठाता है और हर परिवार के बीच में एक coordination बिठाना पड़ता है, उसी तरह से बहुत जरूरी होता है business जो कर रहा है, यानि कि जो head है और जो employee है, यानि कि employer और employee के बीच में एक बहुत ही अटूट रिष्टा ब करमचारी को खुश रखेंगे, तो जाहिर दोर पर करमचारी भी उसके लिए उतना ही डटकर और उतनी ही मेहनत से काम करेंगे, ऐसे में अगर कोई हास्ते में आपके worker की working hours के दौरान death हो जाती है, या फिर उसका accident हो जाता है, या फिर काम करते करते उसका कोई अंग damage हो जा बात यह नहीं है कि आपको हरजाना बना पड़ेगा, लेकिन बात यह है कि अगर उसके घरवालों ने आप पर मुकदमा कर दिया, तो उस मुकदमे की भरपाई आपको महंगी पड़ सकती है, और दूसरी बात जैसे कि मैंने पहले भी कहां कि employee और employer का एक relationship होता है, एक reliability होती है और आपकी image, आपकी image क्या जाएगी market में ये भी बहुत ज़रूरी है, employee policy उन सभी कानूमी खर्चों का भी खयाल रखता है, जो worker की family द्वारा मुकदमा दार करने से उठानी पड़ती है दोस्तों कहते हैं कि जहां पर चार बरतन होते हैं वो तो खटकते ही हैं, अब किसी भी business में ग्राहक के साथ, आपके client के साथ, आपके worker के साथ, नोग चुंक होना, किसी बात पर विवाद होना आम सी बात है, लेकिन कभी कभार क्या होता है, कि ये विवाद इतना बढ़ जा पाने पर सकते हैं, ऐसे में ये insurance बहुत काम आ सकता है, लीगल लाइबिल्टी बीमा insurance आपके कोट में होने वाले खर्चों को सुरक्षित करता है, वरना सभी खर्चा owner को अकेले ही उठाना पड़ता है, अगर आपका business उत्पादम क्षेत्र से जुड़ा है, तो आपके की वज़ा से आपके customers को नुकसान भी हो जाता है, ऐसे में ये insurance आपके लिए बहुत काम आता है, इसमें वो भी खर्च शामिल होता है, जो आपके product को यूज़ करने की वज़ा से customer को नुकसान होने पर आपको करना होता है, Customized Insurance जैसा की नाम से ही मालूम पढ़ रहा है कि अलग-लग बिजनस के लिए अलग-लग तरह के insurance होते हैं, और उसके लिए अलग-लग नियम और काम आता होते हैं, अलग-लग बिजनस के लिए विशेश तरह के insurance की जरूरत होती है, और काफी सारे insurance कंपनियां इस तरह के insurance कराती जैसे कि petrol pump वाले petrol pump insurance ले सकते हैं, restaurant वाले restaurant insurance और warehouse वाले warehouse insurance ले सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको हमारी information useful लगी, आपको लग रहा है कि हम अच्छे अच्छी जानकारियां आप तक पहुंचा रहे हैं, तो please आप हमें subscribe जरूर करें, हमारा bell icon का बटन दबाना बिलकुल न भूलें, ताकि हमारी पहली information सबसे पहले आप तक पहुंचे, और हाँ, झब याओना बूले आपको लोस्तों दियOSH कहते हैं, हमारी रहे संचच अच्छी जानकारेको दोस्तों जूब जाए संस्तों पहुंच झामका कि हमारी है, मारे आपको लोगदानकिन है झाल झाल